हेलो दोस्तों गुड बॉर्निंग स्वागत हैं आप सभी का एक बार फिर से तो जैसा कि आप सभी को मालूम है आज मैं पढ़ाने वाला हूँ आप लोगों को फॉर्मुला वन ग्रेंट प्रिक्स MCQ के साथ में उससे पहले आप सभी को एक बार प्यारी सी गुड मॉर्निंग सुभा के नमस्ते सिख्रे काल रादे रादे थोड़ा सा डिले हो गया क्योंकि आप लोगों ने देखा था सुबह थोड़ी फॉंट में प्रबलम थी जो हिंदी वाले फॉंट में थोड़ी सी प्रबलम थी तो उसके चलते थोड़ा सा डिले हुआ है आगे नहीं होगा वो problem को counter कर लिया गया है problem को short out कर लिया गया है ठीक है तो जल्दी से एक बार मेरे सभी बच्चे सबसे पहले तो like कर देंगे share कर देंगे फटा-फट से पढ़ाऊंगा नहीं है सिखाऊंगा मैं आप लोगों को कि याद भी हो जाएगी आप लोगों को किस तरह से याद करनी है इसको ठीक है इसको tricky way में भी बताऊंगा और एक बात मैं आपको बता दू जो टॉपिक आज पढ़ाऊंगा कल उस पर बेजड आपको mcq मैं मतलब आज मैं टॉपिक पढ़ाऊंगा कल उस पर बेजड mcq आपके लाइव टेस्ट में हो जाएंगे तो चीजे जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूं वो टॉपिक वाइस पढ़ाने वाला हूं ध्यान रखिएगा ठीक है तो एक दिन प्रिविएस टॉपिक पर मैं उस प दिफ्रेंट चीजे मैं कराने वाला हूं तो चलिएगा स्टार कर देते आज के सेशन को सेशन में क्या है जैसा कि आप लोग जानते हैं तो मैं गौर्व चोधरी स्वागत करता हूं आप सभी का आज कल फोर्मुला वन ग्रेंट प्रिक्स में ठीक है बच्चो सबसे पहले बच्चो ग्रेंट प्रिक्स होती है उसको हम एक बार देख लेते हैं यह कार रेसिंग एक तरह की कार रेसिंग है ठीक है तो अगर मैं 2019 की बात करूं तो 2019 में टोटल 21 हुई थी आप लोगों की और यह जो टोटल 21 हुई थी आप लोगों की इसमें क्या-किस तरह का कुशन कुछ कोैसे मैं आप लोगों को बताऊंगा कुछ लोग कोशन मैं भी मैं ही बताऊंगा लेकिन वो हमवर्क होंगे आप लोगों कें लिए जैसे कि आज मैं आप आप लिर्गों को देने वाला हूं ठीक है और कल Ez टेस्ट हो जारेगा तो मेरे सभी बच्चों को अगर चीजे पसंद आ रही है तो एक बार जल्दी से ये initiative पसंद है तो भीया like और share कर दें फटाफट से like में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए ठीक है सबसे पहले आज की morning motivation के साथ में शुरू करेंगे और आज की morning motivation क्या है लगातार एसफलता मिलने पर भी उत्सहा को नेख होना सफलता है आप लोगों की अगर यहाँ पर आप लोगों को देखा जाए बच्चे कई बार क्या होता है कि हम लगातार एसफल होते रहते हैं ठेक है तो कुछ न कुछ मतलब थोड़ी बहुत कमिया रहरी होती है लेकिन कुछ लोग उसमें उत्सहा को खो देते हैं कि अब नहीं होगा मैं नहीं कर पाऊंगा यह वो सारी चीजे तो अगर आपने उत्सा बनाए रखा तो बच्चो वही आपकी सफलता है वही सब कुछ है तो कभी भी डी मोटिवेट नहीं होना सारी चीजे जो होंगी वो टाइम पर होंगी अच्छे से होंगी और आपकी मैनत कभी विकार नहीं जाएगी यह मैं आपको बता रहा हूं च ठीक है चलिएगा फटा फट से चलो लाइक कर दें सभी लोग बच्चों यहाँ पर बात करूँगा तो सबसे पहले मैं बात करूँगा करेंट अफेर मास्टर के एक बैच की जिसके अंदर मैं आपको सारी चीजे पढ़ाने वाला हूं कैसे टॉपिक वाइज और सारी 77 कोड आप लगाएंगे तो आपको मिल जाएगा डिसकाउंट ठीक है तो देर ना करें इस बैच को जिनको पर्चेश करना जो चाहते हैं यूपी सूपर टेड डी ट्रप्लेस भी के वी एस एंटी पी सी से कोई भी आप लोगों का एक्जाम है इस बैच को पर्चेश कर सकत और कार रेसिंग में मैं बात करूँ तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे ऑस्ट्रेलियन जो ऑस्ट्रेलियन फॉर्मुला वन ग्रेंड प्रिक्स है उसको हम पढ़ेंगे उसके बाद पढ़ेंगे बाहरेन या बहरीन को उसके बाद पढ़ेंगे हम चाइनीज को जैसे कि मैं बा चो इसकी करन्सी तो देखो अजर्बाइजान की क्या है मनत है और कैपिटल बाकू है ठीक है इस्पेन की बता देंगे मैड्रिड है मुनेको की कैनेडा की फ्रेंच की ऑस्ट्रेलियन ओपन और ब्रिटिस यह सब हम पढ़ने वाले यहां पर इसके लावा जो टोटल दस तो य यहारा यह है मतलब टोटल 21 हम पढ़ने वाले हैं यहां पर आज और 21 में क्या क्या है आपको जर्मन भी है हंग्रियन भी है बुद्धापेस्ट कैपिटल है बेलजियन भी है इटैलियन भी है सिंगापूर भी है रस्यन भी है जैपनीज भी है मैक्सिकन है यूएस है और अबुधाबी है तो यह सारी की सारी आप लोगों की ग्रेंट प्रिक्स है जिनको पढ़ने ही नहीं सीखने वाले हो रियाद हो जाएंगी यह मेरा वादा है आप लोगों से तो सभी लोग यहां पर आ चुके हैं बहुत अच्छे ठेक है तो यहां पर कोई डाउट अ सबसे पहले देखो इसका थोड़ा सा फोंट उस्ट्रेलिया उपर चला गया लेकिन कोई दिक्कत नहीं बापस बुला लेंगे तो मेरे बच्छों यहां पर अगर मैं बात करूंगा तो सबसे पहले औस्ट्रेलियन ग्रेंड प्रिक्स को हम यहां पर पढ़ने वाले हैं या एक आपको इनकी क्या बतानी है टीम बतानी है ठेक है एक आपको इनकी टीम बतानी है भाईया फरारी से हैं रेड बुल से हैं मरसेटीज से हैं कौन से टीम से हैं और इनकी कंट्री मुझे कमेंट बोक्स में आज मिलनी चाहिए कल इसी पर बेश टेस्ट होगा तो कोई पू सी जीती है इन्होंने अजरबाईजान मेरे बच्चों जो अजरबाईजान है हमारी यहां पर लिख देता हूँ थोड़ी सी फोंट की गरबर के कारण यह ऐसा हुआ कल से नहीं होगा ठेक है तो अजरबाईजान जो है मेरे बच्चों वो किसने जीती है अजरबाईजान भी पल्टारी बोटास नहीं जीती है, याद कराने का तरीका भी बताऊंगा, उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो जैपनीज फॉर्मूला वन तो जैपनीज भी इन्हों ने जीती है, तो यहाँ पर एक इनके पास में आ गई मेरे बच्चों जैपनीज है, ठीक है, उसके बाद अगर मैं बात करूँगा आप लोगों से, तो एक इनके पास अजरबाईजान है, ठीक है, और एक इनके पास जो है ऑस्ट्रेलियन है, यह आप लोगों की है इनके पास में, बात करूँगा तो एक यूएस ओपन भी, मतलब यूएस फॉर्मूला वन ग्रेंट प्रिक्स भी इन्हों नहीं जीती है, तो याद रखेंगे सारी चीजों को, चार जो है इनके खाते में गई हैं, एक तो जापान वाली, एक अजर वाली, ठीक है, और एक आपकी उस्ट्रेलिया और एक आपकी यूएस याद रखेंगे, ठीक है, तो कोई डाउट अगर यहाँ पर हो तो म यह है लुज सेमिल्टन और इन्होंने कॉन सी जीती है, सबसे पहले जो नाम आन रहा है मेरे बच्चो वो आन रहा है हंग्रियन, तो जो हंग्रियन formula 1, मतलब जो हंग्री country की फॉर्मूला 1 है, वो जीती है लुज सेमिल्टन ने, अब देखो भिया कैसे याद रखेंगे, तो सबसे पहले Lewis Hamilton से शुरू कर देता हूँ, Lewis Hamilton क्या है, हंगरी है, हंगरी मतलब भूखा, तो भूखा कोन है भाईया, Lewis Hamilton, भूखा कैसे कह सकते हैं, क्योंकि टोटल इनोंने जीती हैं 11, तो इनको क्या है बच्चों, जीत की भूख है, तो इनोंने टोटल 21 के अंदर 11 इनोंने जीती हैं, और ये आप लोगों के अगर मैं बात करने लगू, तो हंगरी कोन हुआ भाईया, जीत का भूखा कोन हुआ, Lewis Hamilton हुआ, अब भाईया, जब भूखा था, तो भूख इतनी लगी थी इनको कि ये बाहार रेन में भी चले गए कुछ खाने के लिए, मतलब बाहार क्य चाइनीज फूद, और चाइनीज फूद के साथ साथ, अगर मैं बात करूँ, तो भाईया, देखो, ध्यान से अभी इस पर बापस आएंगे, चाइनीज फूद के साथ साथ, इनोंने मुने को बिस्किट भी खाया, और फ्रेंच फ्राइज भी इनोंने खाई, ठीक है, तो क्योंकि पेन हो गया था, जादा खा लिया था, जादा खाने के बाद अगर मैं बात करूँ तो देखेगा, चाई के साथ रस भी खाए इन्होंने, चाई के साथ क्या खाए, रस भी खाए, और अगर उसके बात करूँ, तो ये लिखा है, अबू धाबी, तो बच्चों अभी इतना खाने के बाद और भी बाकी था क्यों खा रहे थे इतना क्योंकि इनके अब्बू का धाबा है भाईया इनके अब्बू का क्या है धाबा है तो अबू धाबी हो गया अबू धाबी और उसके खाने के बाद मेरे बच्चों ये कहा चले गए ब्रिटेन चले गए ब्रिट इतना खाया, चाइनीज खाया, उसने इतना खाया की pain होने लग गया उसके पेट में ठेक हैं, और उसके बाद उसने मोनैको बिसकिट भी खाये, उसने फ्रेंच फ्राइस भी खायी उसने maximum खाया आप लोगों का उसने कान पकड़ लिये फिर Canada मतलब कान पकड़ लिये अभी इतना नहीं खाऊंगा रसिया फिर बाद में उसने चाय के साथ रस पी ली और उसके अब्बू का ढबा था इसलिए उसने इतना खा लिया ठीक है तो ये सारी चीजे आप लोगों को याद हो गई होंगी भया लुईस हैमिल्टन तो आपको याद हो गया होगा कोई डाउट है तो मुझे यहापर आपको बता सकते हैं ठीक है तो इनके अब्बू का ढबा है ओके जी तो सारी चीजे याद होगी अगर चीजे पसंद आई तो आप लोग बता सकते हैं ठीक है यहाँ पर सारी चीजे लाइक शेयर करते रहें लाइक शेयर कम हो रहे हैं तो इसलिए मैं आपको बता दू और डेली एक लाइव टेस्ट भी आप लोगों का हुआ करेगा तो बेफिकर रहेंगे पहले एक टॉपिक और उसके पीछे लाइव टेस्ट ठीक है तो याद हो गया होगा आपको यह और यह इनकी कंट्री चलो मैंने ही बता दिया आपको ब्रिटेन के हैं आगी बात करते हैं अगले की मेरे बच्चों अगला जो आ जाएगा बेलजियन बेलजियन को जीता है चारलेस लेकरक ने तो जो सी लेकरक है उन्होंने जीता है कि सको बेलजियन को और इटैलियन को तो मेरे बच्चो इटालियन बेलजियन दो है ये इटालियन बेलजियन इटालियन बेलजियन ठीक है तो ध्यान रखेंगे इस चीज को कोई डाउट अगर यहाँ पर हो तो मुझे बता सकते हैं तो ये कहां के बच्चो मैं अगर बात करने लगू चार्ल्स ने इटालियन और बेलजियन, बेलजियन मतलब बैल गाड़ी, तो ये कार रेसिंग नहीं चलाते, इधर एक्के से बात करूँ तो देखो, इनके नाम में क्या आ रहा है, लैक्रेक, ठीक है, लैक्रेक, तो ऐसे नहीं करते हैं, जब आप बैल गाड़ी चलाते हैं, ऐसे नहीं करते हैं, तो ये वर स्टेपन ने क्या जीती है और जर्मन भी इन्हों ने जीती है और बच्छो ये जो बंदा आपको सामने देख हुत रहा है ना सबस्टेयन बेटल ये उधास है ये उधास क्यों है क्योंकि इसने MAS जीती है, सिंगल जीती है, तो सबिस्टियन, सबिस्टियन है, तो सबिस्टियन ऐसे सबिस्टियन बेटल, मेरे बच्चों S4 सिंगल, S4 सिंगापूर, तो जिसने सिंगापूर जीती है, उसने सिंगल जीती है, तो कैसे याद लोगों की यहाँ पर इन्होंने जीती है कोई डाउट यहाँ पर हो तो आप लोग मुझे बता सकते हैं कोई भी डाउट हो तो मुझे यहाँ पर आप लोग बता सकते हैं ठीक है तो यह आप लोगों का था इसमें ग्रेंड प्रिक्स थी आप लोगों का बहुत अच्छे तो स पूछू अब आप लोगों से तो आप लोग बताएंगे मुझे एक एक करके याद हो गई होंगी चलो जी याद कर लेते हैं एक बार फटा-फट से देखो कैसे याद करेंगे जल्दी से मुझे बताएंगे फटा-फट से अब यहाँ पर अगर कोई आपसे पूछने लगे कि आस्ट्रेलियन ग्रेंड प्रिक्स किसने जीती है अभी रिवाइज करा दूँगा अगर कोई आपसे पूछने लगे कि आस्ट्रेलियन ग्रेंड प्रिक्स जो है वो किसने जीती है तो किसका नाम लोगे सर आस्ट्रेलियन वाले जो थे हमारे बल्टारी बोटास थे बल्ट Australian Grand Prix किसने जीती है बताए फटाफट से पहला नंबर कैसे बताएंगे एक नंबर दो नंबर तीन नंबर ऐसे बताएंगे तो बताओ Australian Grand Prix किसने जीती है मैंने कहा था यादगरा के जाऊंगा तो Australian जो आ रही है मेरे बच्चों यहां पर आ रही है बल्टारी बोटास ने मतलब जो बोटास है उसने जीती है यहां पर ठीक है बता दूँगा कैसे याद रखनी है ठीक है तो यह आप लोगों की बल्टारी बोटास है जिसने जीती है भहिया बाहरेन किसने जीती है नंबर दो बताएंगे एक बार जल्दी से किस तरह से बताएंगे किस नंबर एक के पता है second किस ने जीती है second जीती भाई बाहर रेन में खाना खाने कौन गया था जिसको भूक लगी थी जो हंग्रियन था अपना लुइस हैमिल्टन अपना गया था और बच्चो उसी ने तो चाइनीज खाया था उसी ने चाइनीज खाया था तो यहां पर मैंने क्या कर दिया यह भी लुइस ने जीती थी और भाईया अजरबाईजान तो देखो अजरबाईजान भाईया अगर अजरबाईजान किस के थे बल्टारी बोटास की थो अजरबाई थे तो यह जीती है किसने बोटास ने याद होना चाहिए आप लोगों को इस पैनिस किसने खाना खा करक किसके पेट में दर्द हुआ था जो भूखा था भूखा भाया लुईस था तो इस्पैनिस पेट उसी के पेट में हुआ था तो यह आप लोगों का लुईस हैमिल्टन हो गया यहाँ पर बाद बचो मोनेको बिस्किट भी तो उसी ने खाया था तो यहाँ पर भी लुईस हैम फिल्टन था और ऑस्ट्रियन किसने जीती है ये मुझे आप लोग बताएंगे अभी के भी आपके सामने जो ऑप्शन है ऑस्ट्रियन के लिए एक लेकरेक है आप लोगों के सामने और लेकरेक न तो भईया दो ही जीती है तो बैलगाडी जीती है और बैलगाडी बच्चों क ब्रिटेन के कौन है जो बंदा बाहार किसी को नहीं जीतने दे रहा वो अपने घर में कैसे किसी को जीतने देगा तो ये बंदा कौन है लूइस हमिल्टन है तो मतलब क्योंकि वो ब्रिटेन के ही है ब्रिटेन के वो रहने वाले हैं तो ये बात आप लोगों को पता होनी चाह की है Singapore single बंदे ने जीती थी जो आपका को ने सबस्टन बैटल है और रस्यन भाईया रस किस ने खाया था चाय के साथ में सर रस जो हमारा खाया था चाय के साथ में वो खाया था लुई से मिल्टन ने जो अभी अभी कनेक्ट हुए है वो इससे पहले की वीडियो को जरूर दे खाया था यूएस किसने जीती है ब्राजीलियन किसने जीती है और धाबा भी तो लुईस के पापा का ही था मतलब लुईस के अब्बू का धाबा था तो याद रखेंगे एक बार फिर से दिखा देता हूँ आप लोगों को ये सारे के सारे कल सी इसमें टेस्ट इंक्लूड हो जाएगा आज तो इतना ही था आप लोगों के लिए अब मुझे ये बताओ कि अगर आपको ये चीजे पसंद आईए तो बताओ जल्दी से आज बताओ आप लोग बताना पड़ेगा आप लोग को पसंद आईए तो लाइक भी करना पड़ेगा ठीक है और ये करंड फेर मास्टर का बैच है जल्दी से बताओं कोई डाउट है तो बता सकते हैं यहाप पर क्या बात है चीजे पसंद आई है क्लियर है तो इसी तरह से डेली में आपको एक टोपिक कराऊंगा ठीक है और कल को इस पर बेस्ट कोश्चन होंगे आप लोगों के जो आज पढ़ाया इ ऐसे कौन सी कंट्री के हैं कौन सी टीम के हैं कौन सा किसने जीता है वो कोश्चन्स आपके कल बनेंगे टेस्ट के तोर पे ठीक है तो यह था कल से इसमें कोश्चन भी सामिल हो जाएंगे चीजे समझ में आई है तो बता सकते हैं बच्चो ठीक है बिलकुल तो यह था आप का ठेक है everything is clear तो thank you so much बच्चो कल मिलेंगे फिर सुभा 6 बजे तब तक के लिए टाटा बाई बाई टेक केर जै हिंद जै भारत कर तक के लिए